ये कहानी है इंदू के बारे में जो शादी करने के बाद अपने ससुराल में शिफ्ट हो जाती है लेकिन उसके बाद ही इंदू को लगने लगता है कि उसके ससुराल में सभी लोग कुछ तो छुपा रहे हैं और उसके ससुराल में कुछ भयानक हाथसा हुआ था क्या इंदू कि शुरुवात होती है इंदू और संजय के शादी से और इंदू ही है इस फिल्म की में करेक्टर इंदू के ममी पापा शेखर और ईश्वरी मेहमानों का स्वागत कर रहे थे इश्वर जाकर रेनुका से पूछती है क्या इंदू तयार हो गई रेनुका कहती है पता नहीं व होने वाले दुल है संजय के साथ भाग जाती है और इंदू के पापा इंदू को जाकर बता देते हैं कि ये शादी नहीं होने वाली जिससे सब भी दंग रह जाते हैं अब कहानी जाती है एक साल के बाद और हम देखते हैं कि इंदू की फिर से शादी तैह हो गई है आनंद नाम के लड़के से इंदू को शादी के लिए तयार किया जाता है लेकिन इंदू की मा घबराई हुई थी कहीं इस बार भी कुछ अनर्थना हो जाए दूसरी तरफ हम आनंद के घर वाले को देखते हैं और वहां एक लड़की होती है पदमा जो आनंद और उसके भाई आर्या की चचेरी बहन है और उसके हाथ में चोट लग जाती है और खून बहने लगता है जिससे वो लोग चिलाने लगते हैं और आनंद की मा पदमा पर बहुत गुसा करती है और कहने लगती है कि इस लड़की के वज़े से ही मेरे बेटे की शादी भाग गई थी फिर आखिर में वहां आनंद के परिवार पहुंचाते हैं मतलब कि आनंद का भाई आर्या और उसकी बहन स्नेहा वो सबी शगुन का समान देने के लिए आये थे और आर्या उपर खिड़की पर अपने होने वाली भावी इंदू को देखता है फिर शगुन का समान देकर आर्या और उसकी बहन स्नेहा वहां से चले जाते हैं शेखर का नौकर उसे गुज दिखाना चाता है फिर वो लोग किचन में आते हैं जहां दूले के घर से आया शगुन का समान रखावा था और उसमें कठल था और नौकर दिखाता है कि ये कठल सिला हुआ है ज से कठल के बारे में पूछता है जिस पर वो कहने लगती है कि कठल हमारे और्गनिक फार्म का ही है बहुत टेस्टी है लेकिन शेखर कहता है कि कठल सिला हुआ है जिस पर आनंद की मा भी घबरा जाती है और अकेले में बात करने जाती है और सोचती है कि ऐसा कैसे हो सकता है शेखर भी यही कहते हैं कि कठल के अंदर एक पत्ता भी है आनंद की मा थोड़ी घबरा गई थी और वो कहती है आप उस कठल को तुरंट फेक दीजिए मैं नया भेजवाती हूँ शेखर का नौकर उस कठल को ले जाता है फेकने के लिए और वो लोग इस बारे में इंदू को नहीं बताना चाते थे लेकिन उनको नहीं पता कि इंदू उन लोगो की बाते सुन लेती है आनंद की मा बहुत जादा गुस्से में थी और वो सभी नौकरों से पूछती है कि आखिर कठल को सिल कर अंदर एक पता रखकर किसने भेजा तभी उसे याद आता है कि पदमा की उंगली जब कट गई थी तो उसके पास एक सुई भी थी तभी वो पदमा के कमरे में जाते हैं और उन्हें उस कमरे में सुई मिल जाता है वो पदमा के उपर बहुत चिलाने लगती है और उसे लगता है ये सब पदमा नहीं किया होगा लेकिन आर्या आकर अपनी माँ को समझाता है कि इस सुई का साइज देखिए ये बहुत छोटा है इसका इस्तमाल करके कैसे कोई कठल को सील सकता है इंदू अपने नौकर के पास जाकर उस कठल में से पत्ता ले लेती है और अपनी दादी को दिखाती है और पूछती है कि जरूर कोई उसकी शादी को रोकना चाता है लेकिन वो कौन है और वो सोचने लगती है कि अगर इस बार भी शादी रुक गई तो उसके ममी पापा सहनी पाएंगे दूसरी तरफ हम देखते हैं कि इंदू की बहन भानू और संजय जिससे एक साल पहले इंदू की शादी होन करने लेकिन उसकी चाची कहती है वो लोग नहीं जाने वाले क्योंकि अगर शादी में कुछ भी गलत हो गया तो उसका भी सारा अलजाम पदमा पर आएगा उसके बाद वो दोनों वैशनवी के बारे में बात करते हैं जो आर्या की पतनी हुआ करती थी और वैशनवी के इसलिए कोई माहौल खराब नहीं करना चाता और वो भानू को कुछ नहीं कहते हैं फिर हम एक आदमी को देखते हैं जो आर्या और आनंद की बेहंस नहा का पती है वो बस में एक लड़की को छेड़ता है जिस वज़े से उसे धक्के मार कर बस से निकाल दिया जाता है फिर पिछले बार की तरह भी इस बार शादी में कुछ गलत नहों जाए और वो सोचता है कि पदमा हमेशा शादी के वक्त ही ऐसा क्यूं करती है आर्या कहता है मेरी शादी तो आराम से हो गई थी लेकिन आनंद उसे याद दिलाता है कि उस समय पदमा अपने ससूराल में थी और सबी किसी न किसी बात को लेकर थोड़े टेंशन में थे शेकर और ईश्वरी को पता लगता है कि इनदू अपने कमरे में नहीं है आनंद की बहन पदमा खाना नहीं खा र Works cold फिर मंदप पर इन्दू को बुलाया जाता है और इन्दू संजे को देखे जारी थी जो आनंद भी नोटिस करता है शादी हो जाने के बाद आर्या अपने भाईया आनंद को बताता है कि वो आदमी कोई और नहीं बलके इंदू की बेहन का पती है लेकिन कुछ समय पहले इंदू गायब हो गई थी तो वो मिली कैसे देखते हैं वो एक कमरे में बंद हो गई थी उस कमरे को खुलता है आर्या और इंदू उसे बताती है किसी ने मुझे यहाँ बात करने के लिए बुलाया लेकिन कमरे को किसी ने बंद कर दिया पर आपको कैसे बता के मैं यहाँ पर थी संजय और भानू वहाँ जाकर फोटो खिचवाते हैं फिर सभी घर में आराम कर रहे थे और हम बाहर जाती है चेक करने के लिए कि आखिर वहाँ था कौन फिर वहाँ आर्या आ जाता है और इंदू से बताती है यहाँ पर कोई तो था तभी इंदू के पैर में सुई चुप जाती है जिस पर आर्या कहने लगता है लगता है यह वही सुई है जिससे कठल को सीला गया था आनन्द की माँ घर में सबी लोगों से कह देती है कि दुलहन को इस घर के रास के बारे में नहीं पता चलना चाहिए तो वहीं इंदू के मम्मी पापा बात कर रहे होते हैं कि भानू को शादी का कार्ड किसने भेजा शेकर कहता है कि ये इंविटेशन कार्ड में हैंड राइटिंग मेरा तो नहीं है सुभा सुभा इंदू के लिए एक कूरियर आता है और उसमें सूई होता है इंदू को लगने लगता है ये जरूर कठल से जुड़ा हुआ है वो उसे स्मेल करती है जिसमें कठल की खुशबू आ रही थी इंदू की माँ इंदू के लिए साड़ी लेकर आती है और उसे याद दिलाती है तुम सिंदूर लगाना भूल गई अब जल्दी से तयार हो जाओ बिदाई का वक्त हो गया है तबी वहाँ पर संजे पहुँच जाता है मतलब के भानू का पती और वो इंदू से कहने लगता है कि भानू से शादी करके उसने गल्ती कर दी फिर वहाँ आर्या आ जाता है और दोनों को एक साथ देख लेता है वो कमरे से बाहर आ जाता है और भानू से कहता है कि तुम्हारा पती बहुत समय से इंदू के कमरे में है तुम उसे ही ढूंड रही हो आर्या को रायता फैलाने में लगता है बहुत मज़ा आता है अब जब भानू कमरे में जाती है तो वो इंदू और संजय को एक साथ देखती है और अपनी बेहन को खड़ी कोटी सुनाने लगती है और कहती है कि बचपन से ही तुम है मुझसे ज़्यादा प्यार मिला क्योंकि तुम एक परफेक्ट बेटी थी संजय जाने से पहले कह देता है कि भानू से बचके रहना वो जो कहती है वो करके रहती है आनंद अपने छोटे भाई आर्या से अपना फोन मांगता है और उसे पूछने लगता है कि आखिर तुम मेरे फोन के साथ सारा दिन कर क्या रहे थे फिर हम देखते हैं कि आनंद आर्य इंदू को लेकर अपने घर आ जाते हैं और वहाँ एक रसम पूरा करने के लिए इंदू को अपने पैर को सिंदूर वाले पानी में डुबो कर घर के अंदर प्रवेश करना होगा लेकिन इंदू के पैर में चोट लगी भी थी सुई चुप जाने के वज़े से लेकिन फिर भ सीन देखते हैं पदमा का शादी के बाद पहला दिन था और वो अपने ससुराल में किचन में खीर बनाने वाली थी लेकिन उबलते वे दूद को देखकर वो बहुत जादा घबरा जाती है और वो अपने घर जाना चाहती थी लेकिन उसके दोनों भाई आरया और आनंद अबी याने के इंदू के पैर पर मरहम लगाती है और कहती है मेरी गलती थी मुझे पानी चेक कर लेना चाहिए था और वो अपने भाईया याने के आनंद के बारे में बात करने लगती है कि अगर आपका पैर ठीक नहीं हुआ तो आनंद गुसा हो जाएंगे और उनके गु अबी हैं तो उनका गुसा भी कम हो जाएगा इंदू पूछती है आखरी बार आपके भाईया गुसा कब हुए थें फिर सनेहा उस दिन को याद करती है जब आनंद पदमा पर बहुत गुसा हो गया था और वो कहने लगता है कि अगर वो एक मिनिट भी इस घर में रहती है तो मैं इसे मार दूँगा इंदू पूछती है उस औरत ने मुझसे कहा था इस घर से चली जाओ वो कौन थी सनेहा घबराने लगती है इंदू कहती है कि मैं घर में सबसे मिल चुकी हूँ लेकिन उस औरत से मैं नहीं मिली सनेहा कहती है वो हमारी चचेरी बहन है उसे कर देती है आर्या कहने लगता है दर्वाजा बंद करके कितनी बात हम इंदू से चुपाएंगे दूसरी तरफ इंदू कमरे के बाहर आ जाती है और एक नौकरानी उसे देख लेती है इंदू से कहती है मुझे वो बरतन चाहिए जिसमें मैंने पैर रखा था उसमें मेरी इंदू को वो घर के पीछे वाले स्टोर उमें बंद कर देंगे क्योंकि वो बात पात पर चिलाने लगती है इंदू उनकी बाते सुन रही थी लेकिन इंदू को नहीं पता कि इस नेहा का पती बाजी उसे देख रहा था नौकरानी इंदू के कमरे में वो बरतन लेकर आती वे देख लेती है तो नौकरानी बता देती है कि नई बहुरानी ने कहा था लाने के लिए और उन्होंने ही कहा इसमें कुछ मिला हुआ है आर्या से उसकी मा कह देती है कि नई बहुरानी आते ही अपना दिमाग चलाने लगी है पता करो कि आखिर वो चाहती क्या है इंदू को संजे का message आता है जिसमें उसका voice मिल था संजे कहता है भानू पागल हो गई है और तुम्हारे साथ पिछले साल जो कुछ भी हुआ वो तुम्हारे पती को वो बता देगी तभी वहाँ आ रहे आ जाता है और वो अपने भावी को कह देता है कि आपको जादा डिटेक्टिव बनने की जरुवत नहीं है उस पानी में जो कुछ भी था शायद वो सनेहा नहीं किया होगा इंदू कहती है तो इसका मतलब सनेहा नहीं लाल मिर्च पॉडर मिला दिया फिर दोनों भाई घर में चल रहे चीजों के बारे में बात कर रहे थे तबी वहाँ उनके जीजा जी बात जी आते हैं और वो दोनों भाई से कहते हैं टेंशन लेने की जरुवत नहीं है आर्या अपने भाईया को बताता है के संजे और भावी का कुछ तो चल रहा है और इसलिए भानू भी आपसे मिलना चाती है आनंद को डर है कहीं उसकी शादी का हाल भी आर्या और वैशनवी के जैसा ना हो सुभा में इंदू पूजा कर रही थी और उसकी सास उसे कहती है बड़ी बहू होने के नाते अब से तुम ही सुभा पूजा करोगी और यहां की बात अपने घर वालों को बताने की जरुट नहीं है वो इंदू को याद दिलाती है कि आज अमा वसा की रात है कुछ भी हो जाए अपने पती को अपना चेहरा मत दिखाना आज की रात सनेहा तुमारे साथ सो जाएगी लेकिन फिर भी इंदू और आनंद एक दूसरे को देखते हैं फिर कुछ समय के बाद जब सभी लोग सो जाते हैं तो आधी रात में इंदू कमरे के बाहर चली जाती है और स्टोर रूम में जाकर पदमा से मिलती है पदमा उसे देखकर रोने लगती है और बेहोश हो जाती है इंदू घर के हौल में किसी को घूमते वे देखती है इस याँ खुली तो इंदू यहाँ पर नहीं थी, वो सभी बाहर इंदू को देखते हैं जो घर के बाहर गई थी, और आनंद उसे पूछता है तुम घर के बाहर क्या करने गई थी, इंदू कहती है कोई घर से बाहर अंदर आ गया था, और वो मुझे देखकर यहाँ से भाग आरिया कहता है पर मैंने तो दर्वाजा अच्छे से बंद कर दिया था, आनंद को लग रहा था कि इंदू संजे से मिलने के लिए गई थी, अबाजी वहाँ आकर कहता है फिलहाल ये जानना जरूरी है कि सनेहा को मारने की कोशिस किसने की, कोई घर वाला तो ये करेगा नही और ऐसा जरूरी भी नहीं है कि वो सनेहा को ही मारने आया था, क्योंकि वो कमरा इंदू का है, हो सकता है वो इंदू को मारने के लिए आया हो, अगली सुबह इंदू को अपनी बेहन भानू की कही गई बाते याद आती है, कि वो उसे खुशी से चैन से जीने ने देगी, व वो तुरंत अपनी मा को कॉल करती है और उसकी मा भी कहती है, कि कल रात भानू और उसके पती संजय के लड़ाई हो गई थी, और गुसे में ही कल रात वो घर छोड़ कर चली गई, इसलिए इंदू को लगने लगता है कि भानू ही कल रात आई होगी, उसे मारने के लिए, ल मिलने के लिए, आर्या अपनी भावी से कहता है, कि आप तो कुछी दिन में घर के बारे में सब कुछ जान गई है, इंदू उसे कहती है, तुमने सही कहा था, कि मैं डिटेक्टिव हूँ, ये सारी बात जाकर वो अपने बड़े भाई आनद को बताता है, जो काफी गुसा ह इंदू हैरान हो जाती है, कि इस घर की कोई छोटी बहु भी है, मतलब कि आर्या शादी शुदा है, ये सुनकर नौकरानी घबराने लगती है, और कहती है किसी को बताये गमत, कि आपको ये मुझ से पता चला है, इंदू उस नौकरानी से और सवाल पूछने लगती है, जी इंदू से कहता है, कि तुम बहुत होश्यार हो, और हम दोनों को एक साथ मिल कर पता लगाना चाहिए, किसने हापर हमला किसने किया, इंदू के घर से समान पहुंच जाता है, तो वहीं आनंद के लिए एक लेटर आता है भानू की तरफ से, जो उससे बात करना चाहती है शाम के समय इंदू के ममी पापा और पूरा परिवार इंदू के ससुराल पहुंच जाते हैं एक रसम पूरा करने के लिए, और इंदू भानू को लेकर चिंता कर रही थी जिस पर उसकी माँ से कह देती है, कि कल रात जो तमाशा हुआ संजे तो बहुत डर गया है, इंदू और संजे को एक होने से कोई नी रोख सकता, और आनंद को उन दोनों पर हमेशा से ही शक्ता, आनंद कमरे में जाकर अपनी पतनी इंदू पर चिलाता है, और आर्या जाकर उस हैंड़ाइटिंग को देखता है और कहता है, कि ये तो वैशनवी की हैंड़ाइटिंग है, जिस कार्ड भेजा गया था, उसकी फोटो भेजने के लिए, जब वो उस फोटो को देखते हैं, तो उन्हें पता चलता है, कि उस कार्ड में भी जो हैंड़ाइटिंग है, वो वैशनवी की ही है, आर्या घबराने लगता है, और उसे लगने लगता है, कि इस सब के पीछे वैश क्यों कर रही है, आखेर मैंने किया क्या है, इंदू वैशनवी से मिलना चाहती है, लेकिन आर्या मना कर देता है, और वो गुसे में अपना हाथ पटकने लगता है, और इंदू उसे समालती है, और उन दोनों को करीब देखकर आनंद को काफी जलन महसूस होता है, और को देखते हैं जो इंदू को जाकर बता देती है कि आपको अगर वैशनवी से मिलना है तो उनका एड्रेस आपको आर्या के कमरे में ही मिलेगा वैशनवी अपना कोई भी समान लेकर नहीं गई थी और सारा समान आर्या के कमरे में ही है इंदू कमरे में जाकर चेक करने लगती और वो नौकरानी बाहर खड़ी वी थी इंदू को अलमारी में से एक फाइल मिलती है तो वही आर्या की मम्मी उस नौकरानी से पूछती है कि तू यहां खरे-खरे कर क्या रही है और वो आर्या के कमरे को खुला वा देखकर दोबारा से छिटकनी लगा देती है लेकिन उसके वैशनवी नजर आती है और वो इंदू को एंजल ट्रमपेट और डेविल्स ट्रमपेट के बारे में बताती है और अचानक वहां से गायब हो जाती है घर में सभी पागल हुए जा रहे थे कि आखिर इंदू कहां चली गई आनंद अपनी बड़ी बेहन पदमा पर गुसा क आनंद की मा पागल हुए जारी थी कि आखिर उसकी नई बहुरानी कहां गायब हो गई दूसरी तरफ आनंद इंदू की बेहन भानू से बात करता है कि तुमने मुझे वो कार्ट क्यूं भेजा तुम मुझे क्या बताना चाहती थी भानू कहती है मैं तो संजे के साथ थे वो जाकर अपने भाया से पूछता है कि अगर भानू उस रात नहीं आई तो आपके कमरे में उस रात कौन था तब ही उनके घर पर तीन पुलिस वाले आते हैं और उसी वक्त इंदू भी घर में पहुंच जाती है और पुलिस वाले बताते हैं कि कल रात वैशनवी की बॉड़ी मुड़ा घर में है इसके बाद हम एक बुक स्टोर में देखते हैं जहां करमचारी देखने लगते हैं कोई किताब को नीचे फेक रा था और उस किताब के धेर में एक किताब था जिसका नाम था पौईजनस प्लांट इन इंडिया ये किताब शायद कनेक्टेड उस पत्ते से जो कठल के अंदर मिला था फिर कहानी आती है इंडू को दिखाते वे वो आर्या के साथ आती है वैशनवी के बॉड़ी को देखने के लिए मुरदा घर में जैसे देखकर सभी फूट फूट कर रोने लगते हैं वैशनवी की मौत की खबर सुनकर नौकरानी भ उसे धोका दिया इंडू से कहती है तो फिर तुमने वैशनवी के कपड़े अपने अलमारी में अभी तक क्यों रखे हुए हैं इंडू को लगता है कि वैशनवी का मर्डर हुआ है वो आरत प्रेगनेंट थी और एक प्रेगनेंट और खुद को क्यों मारना चाहेगी अगल जाकर कहता है कि वैशनवी को घर से निकालने वाला आर्या नहीं बलके आनन था आर्या समझदार लड़का है लेकिन आनन थोड़ा सा बेवकूफ है आर्या को पता चला कि वैशनवी के पेट में पल रहा बच्चा उसका नहीं है इसलिए वैशनवी को घर से निकाल दिया ग जिस पर बाजी कहता है कि तुम्हें मेरे साथ काम करना होगा और अगर तुम मेरे साथ काम नहीं करना चाहती मतलब के तुम मेरे खिलाफ हो। खुद पता लगा लो क्या हुआ था। आनंद को लगने लगता है कि इंदू और उसके भाई आर्या के बीच को चल रहा है। इंदू घर से बाहर जा रही थी और वो पूछती है आर्या कहा गया। आर्या की मा कहती है वो अपने बुक शॉपर होगा। आर्या पुलिस टेशन आया हुआ था इसलिए वो अपने बु आर्या बताता है कि वो चार मैने से अपनी पतनी के साथ इंटीमेट नहीं हुआ। तो इसलिए उसके पेट में जो बच्चा था वो आर्या का नहीं था। पुलिस आफिसर उसे बताते हैं कि वैशन वी ने खुट को नहीं मारा। पहले किसी ने तकिया से उसका दम घोटा और उसे पंखे से लटका दिया। इंदू जनार्धन के साथ उपर जाती है वहाँ कुछ करमचारी दकाम कर रहे थे जो बोड़ी सिल रहे थें और उनके पास वैसा ही बड़ा सा सुई था। शायद इसी से कठल को सीला गया होगा। पुलिस आफिसर बताते हैं कि पोस्ट म वैशनवी का मर्डर हुआ है। इंदू अपने घर आ रही थी तब ही वो फिर से उसी औरत को देखती है जो शैद वैशनवी है और इंदू उसका पीछा करने लगती है और वो एक घर पहुंचती है और बेल बजाती है लेकिन वो औरत वहाँ अकेले रहती थी और वो कहती ह यहाँ कोई और नहीं रहता लेकि जब इंदू वैशनवी का नाम लेती है तो वो औरत उसे पूछती है कि आप वैशनवी को कैसे जानती है इंदू बताती है कि वैशनवी मेरी देवरानी है क्या आप मुझे उसके बारे में कुछ बता सकती है तो वो औरत बताने लगती है कि ये घर असली में गर्ल्स हॉस्टल है दो माईने से वैशनवी यहीं रह रही थी और एक बुक्शॉप के मालिक ने वैशनवी से हमें मिलाया था वो बहुत ही अच्छी लड़की थी खुद को समालना जानती थी बहुत शर्मी ली थी पता नहीं आखरी वक्त में उसके मन में क्या चल रहा था आर्या और आनंद का परिवार पुलिस टेशन आये होते हैं वैशनवी के केस में इंट्रोगेशन के लिए आर्या अपनी बहुत से कहता है नौकरानी को भी यहां बुलाने के लिए क्योंकि अगर वो यहां नहीं होगी तो पुलिस को शक हो जाएगा पुछताच के दौरान आनंद कबूल करता है कि उसी ने वैशनवी को घर से बाहर निकाला था अपनी भाई की जिंदगी बचाने के लिए क्योंकि वैशनवी का अफ्यर चल रहा था लेकिन किस से चल रहा था ये नहीं पता फ्लैश बैग में देखते हैं जब आर्या को अपनी पतिनी का असलियत पता चल जाता है वो अपनी पतिनी का गला दबाने लगता है आनंद आकर दोनों को अलग करता है एक दिन आनंद आकर अपनी मां से कहता है वैशनवी को डॉक्टर के पास ले जाना होगा लेकिन उसकी मा मना करती है और कहती है कि वैशनवी ऐसे ही नाटक कर रही होगी उसे काम करने का मन नहीं है इसलिए आनन डॉक्टर को घर बुलाता है और पता चलता है कि वैशनवी प्रेगनेंट है आर्या से पूछताच के दोरान पुलिस आफिसर उसे पूछते हैं कि वैशनवी के साथ तुम्हारा फिजिकल रिलेशन क्यों नहीं था आर्या कहता है नए बिजनस के वज़े से उसे जादातर समय बाहर रहना पड़ता था और इसलिए जब वैशनवी प्रेगनेंट हुई तो आर्या समझ गया कि ये बच्चा उसका नहीं है नौकरानी का फोन नहीं लग रहा था तो वहीं इंदू जाकर बताती है कि वो नौकरानी मेरे घर पर है आपके घर से निकाले जाने पर उसे समझ नहीं आ रहा था कि वो कहा जाए इसलिए वो मेरे घर पे रह रही है फिर वो अकेले में आर्या से बात करती है और उसे कहने लगती है कि जब से मैं शादी करके इस घर में आई हूँ यहां हर रिष्टा मुझे एक सवाल जैसा लगता है कुछ ना कुछ अजीब होते ही रहता है वो सोचने लगती है कि ये सारी चीज़े या तो उसे डराने के लिए या तो उसे बचाने के लिए वो अभी तक परिवार वालों को समझनी पाई है कि सभी इतना अजीब बड़ता फ्यूं करते हैं जैसे कि वो कुछ छुपा रहे हूं लेकिन घर का सबसे बड़ा मिस्टरी है आर्या और इंदू को वो होस्टल वाली औरत से पता चला और वो आर्या से पूछती है कि आखिर तुमने ऐसा क्यूं किया लेकिन आर्या उसे कहता है मेरे खिलाफ तुम्हारे पास कोई सबूत नहीं है इंदू कहती है समय के साथ सच बाहर आही जाएगा उसके बाद पुलिस स्टेशन से पूरे परिवार को जाने दिया जाता है और आर्या इंदू को चुनोती देता है कि अगर वो सच का पता लगा सकती है तो लगा ले लेकिन वो पता नहीं लगा पाएगी लेकिन इंदू सच का पता लगा कर ही दम लेगी और इसे के साथ वधूवू सीजन वण यहीं पर खतम हो जाती है अभी भी रहसे का पता नहीं लग पाया शायद सीजन टू में पता लगेगा खेर आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रू बताएं वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें मिलता है नेक्स्ट वीडियो में टेक केर